सब्सक्राइब करें मेरा channel super technology. Latest videos के लिए बेल आइकॉन दबाएं।
Welcome to my channel super technology. मेरा नाम मनदीप दुल्ट। दोस्तों, Microsoft Teams के रिलेटेड मैं ऑलरेडी वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ। Microsoft Teams को लैपटॉप में कैसे यूज़ करना है, मोबाइल में कैसे यूज़ करना है, कैसे मीटिंग स्केड्यूल करनी है, कैसे मीटिंग का लिंक शेयर करना है, कैसे स्टूडेंट्स ने ज्वाइन करना है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं टीचर ने स्टूडेंट्स को कैसे असाइनमेंट सेंड करनी है एंड कैसे स्टूडेंट ने असाइनमेंट का रिस्पॉन्ड करना है। ये सभी देखने के लिए बने रहे मेरी वीडियो के एंड तक। लेफ्ट फोन को हम as a teacher phone use करेंगे एंड राइट फोन को हम as a student phone use करेंगे। दोनों ही फोन से मैंने साइन इन कर लिया है। दोस्तों, यहाँ पे टीचर के पास लेफ्ट साइड पे क्लिक करके ऑप्शन आ रही है क्लास को चेंज करने की, मीन्स टीम को चेंज करने की। टीचर कभी भी यहाँ पे क्लिक करके टीम चेंज कर सकता है। मेन स्क्रीन पे यहाँ पे ऑप्शन आ रही है एक्टिविटी की। जो भी टीचर यहाँ पे एक्टिविटी करेगा सभी एक्टिविटी शो होगी। सेकंड ऑप्शन आ रही है चैट की। टीचर यहाँ पे पेन के साइन पे क्लिक करके डायरेक्ट स्टूडेंट के साथ चैट कर सकता है। आप किसी भी स्टूडेंट को ऐड कर सकते हो। उसके बाद आप नेक्स्ट यहाँ पे कितने भी स्टूडेंट को ऐड करके, कितने मेंबर्स को ऐड करके चैट कर सकते हो। दोस्तों, नेक्स्ट ऑप्शन आ रही है टीम्स की। उसके बाद ऑप्शन आ रही है मीटिंग की। आ टीचर यहाँ पे क्लिक करके मीटिंग क्रिएट कर सकता है। मीटिंग क्रिएट करने के बाद यहाँ पे लिंक क्रिएट हो जाएगा। इस लिंक को स्टूडेंट के साथ शेयर कर सकता है मीटिंग करने के लिए। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आ रही है मोर की। जैसे मोर पे क्लिक करके टीचर यहाँ से कॉल भी कर सकता है, फाइल्स भी अटैच कर सकता है एंड कैमरा क्लिक करके कुछ सेंड भी कर सकता है एंड विकीपीडिया सर्च करके कुछ सेंड कर सकता है एंड यहाँ पे सेव्ड फाइल शो हो जाएंगी। दोस्तों, अभी टीचर ने स्टूडेंट्स को असाइनमेंट सेंड करने के लिए टीम्स पे क्लिक करना है। टीम्स पे क्लिक करने के बाद टीचर को यहाँ पे सभी टीम शो हो जाएंगी। जैसे यहाँ पे मेरे पास है टेंथ क्लास। टेंथ क्लास के अंडर जितने भी आपके सब्जेक्ट यहाँ पे होंगे आपको यहाँ पे सभी सब्जेक्ट शो हो जाएंगे। उसके बाद आपने पर्टिकुलर सब्जेक्ट को चूज करना है जिसको आप टीच करवा रहे हो। जैसे यहाँ पे मैं सिलेक्ट सेलेक्ट कर रहा हूँ सोशल साइंस को। सब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस टाइप की स्क्रीन आपके पास शो हो जाएगी, जैसे post, file and more. Student को असाइनमेंट सेंड करने के लिए फाइल्स पे क्लिक करना है। फाइल्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे शो हो रहा है share files in this channel. तो टीचर ने यहाँ प्लस के साइन पे क्लिक करना है। यहाँ पे शो होगा क्रिएट फोल्डर एंड अपलोड। दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि आप फोल्डर के अंडर फाइल्स क्रिएट करना चाहते हो तो आपने पहले क्रिएट फोल्डर पे क्लिक करना है। क्रिएट फोल्डर पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से मैनुअली नेम चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं राइट कर रहा हूँ assignment one. Assignment first write करने के बाद आपने यहाँ क्रिएट पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके पास फोल्डर क्रिएट हो जाएगा।
दोस्तों यहाँ पे फोल्डर क्रिएट हो गया है। उसके बाद आपने फोल्डर को सिलेक्ट करना है। फोल्डर को सिलेक्ट करने के बाद फोल्डर ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपने फिर से प्लस के साइन पे क्लिक करना है एंड अपलोड पे क्लिक कर देना है। आपने उस पर्टिकुलर फाइल को चूज करना है जिसको आप सेंड करना चाहते हो। तो आपने कोई भी फाइल मैनेजर सेलेक्ट करना है। तो उसके बाद आपने लोकेशन चूज करनी है जहां पे आपकी फाइल सेव्ड है। इस फाइल को अपलोड करा शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों अपलोड करने के बाद आपने पोस्ट पे क्लिक करना है। पोस्ट पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे एक मैसेज राइट करना है स्टूडेंट्स को। जैसे यहाँ पे मैं राइट कर रहा हूँ, I have sent you assignment in files, submit before due date. तो आपने साथ में ड्यू डेट भी मेंशन कर देनी है। उसके बाद आपने सेंड पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे स्टूडेंट को ये मैसेज रिसीव हो जाएगा तो स्टूडेंट फाइल्स को चेक करेंगे। दोस्तों जैसे स्टूडेंट टीम्स पे क्लिक करेंगे, टीम्स पे क्लिक करने के बाद सब्जेक्ट को चूज करेंगे। स्टूडेंट के पास यहाँ पे मैसेज शो हो जाएगा पोस्ट के अंडर, जो भी टीचर ने सेंड किया है, यहाँ पे टीचर का नेम शो हो जाएगा। जैसे ही स्टूडेंट यहाँ फाइल्स पे क्लिक करेंगे, स्टूडेंट को यहाँ पे फोल्डर शो होगा और फोल्डर को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद स्टूडेंट को इमेज शो होगी जो भी आपने सेंड की है। जैसे स्टूडेंट इस इमेज को सिलेक्ट करेंगे तो स्टूडेंट के पास यहाँ पे जो इमेज है वो ओपन हो जाएगी। उसके बाद स्टूडेंट यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करके इस इमेज को अपने फ़ोन में भी सेव कर सकते हैं एंड अगर शेयर करना चाहते हैं तो किसी भी सोर्स के थ्रू इस इमेज को शेयर कर सकते हैं। अभी हम देखने वाले हैं कि स्टूडेंट ने रिस्पॉन्ड कैसे करना है। और दोस्तों अगर स्टूडेंट यहाँ प्लस के साइन पे क्लिक करेंगे तो स्टूडेंट भी यहाँ पे कोई फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं या कोई फाइल अपलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे कुछ फाइल अपलोड करेंगे तो सभी स्टूडेंट को शो होगी। स्टूडेंट ने टीचर को फाइल कैसे सबमिट करनी है, कैसे असाइनमेंट सबमिट करनी है, तो स्टूडेंट ने यहाँ पोस्ट पे क्लिक करना है। स्टूडेंट ने पोस्ट पे क्लिक करने के बाद रिप्लाई पे क्लिक करना है। अगर आप ग्रुप में कुछ सेंड करना चाहते हो, ग्रुप में कुछ राइट करना चाहते हो, तो आपने यहाँ डायरेक्टली ऐसे ही राइट कर देना है। अदरवाइज स्टूडेंट्स ने एट द रेट पे क्लिक करना है। उसके बाद टीचर के नेम को सिलेक्ट करना है। आफ्टर दैट स्टूडेंट ने यहाँ फाइल के साइन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद अपने फ़ोन से जो भी फाइल आपने अपने असाइनमेंट के लिए तैयार की है, रेडी की है, आपने उस पर्टिकुलर फाइल की फ़ोटो पिक करनी है। अगर आप ऑलरेडी फ़ोटो क्लिक कर चुके हो तो आपने ओपन फोटो लाइब्रेरी पे क्लिक करना है। यहाँ से आपने उस पर्टिकुलर फाइल को चूज करना है। स्टूडेंट जैसी फाइल को क्लिक करेगा उसके बाद स्टूडेंट ने फाइल को सिलेक्ट करना है एंड फाइल को सिलेक्ट करने के बाद स्टूडेंट यहाँ से फाइल को क्रॉप भी कर सकता है, रोटेट भी कर सकता है एंड अगर अपना नेम वगैरह राइट करना चाहता है पेन से तो नेम भी राइट कर सकता है। अगर साथ में यहाँ पे कोई और फाइल ऐड करना चाहता है तो सेकंड फाइल भी ऐड कर सकता है। सेकंड फाइल को ऐड करने के बाद उसके बाद डन पे क्लिक करना है। डन पे क्लिक करने के बाद सेंड पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अभी ये मैसेज टीचर को पर्सनली रिसीव होगा, क्योंकि यहाँ पे हमने लगाया एट द रेट, जैसे यहाँ पे शो हो रहा है एट द रेट। एंड दोस्तों अगर स्टूडेंट PDF फाइल अपलोड करना चाहता है तो स्टूडेंट ने कैसे करनी है, स्टूडेंट ने एट द रेट से पे क्लिक करना है और उसके बाद फिर से टीचर का नेम सेलेक्ट कर देना है। अगर सिर्फ टीचर को ही शो करना चाहता है तो यहाँ पे अटैचमेंट पे क्लिक कर देना है। जैसे स्टूडेंट अटैचमेंट पे क्लिक करेगा उसके बाद स्टूडेंट यहाँ पे कोई भी PDF फाइल को चूज कर सकता है जो भी उसके फ़ोन में सेव्ड है, जो उसने पहले ही ऑलरेडी क्रिएट करके रखी हुई है। जैसे मेरे पास ये assignment one response PDF file already saved है और उसके बाद डबल क्लिक करना है। जैसे स्टूडेंट डबल क्लिक करेगा तो PDF फाइल अटैच हो जाएगी। उसके बाद सेंड पे क्लिक करना है एंड टीचर के पास यहाँ पे फाइल शो हो जाएगी। और दोस्तों मैं एज ए टीचर आपको एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन बताना चाहता हूँ कि जिस जैसे लास्ट डेट है उस दिन टीचर ने स्टूडेंट्स को अलर्ट करना है कि आज लास्ट डेट है असाइनमेंट की, तो कैसे अलर्ट करना है, थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है, यहाँ पे ऑप्शन मिलेगी प्रायोरिटी की, तो आपने प्रायोरिटी पे क्लिक करना है। Important message will be marked as important, तो आपने यहाँ पे मैसेज राइट करना है, today is the last date of assignment first. दोस्तों ये मैसेज इंपॉर्टेंट मैसेज शो होगा, थोड़ी थोड़ी देर बाद स्टूडेंट्स को ये मैसेज अलर्ट करता रहेगा कि आज लास्ट डेट है। जैसे ही टीचर यहाँ पे मैसेज सेंड कर देगा स्टूडेंट के पास ये इंपॉर्टेंट मैसेज शो हो जाएगा, जैसे यहाँ पे शो हो रहा है। अगर आपकी Microsoft Teams या किसी अदर एजुकेशन ऐप के रिलेटेड क्वेरी है या कोई सजेशन है तो मेरी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। Thank you for watching, please subscribe my channel for more technical updates.